पुलिस ने रंगे हाथ बकरे चोर को किया गिरफतार गश्टी के दौरान हुई कारवाई होली के अफसर पर एक चोर को बकरा चोरी करना उस वक्त भारी पड़ गया जब पुलिस ने उसे रंगे हाथों चोरी कर बकरी को ले जाते पकड़ लिया गश्टी टीम को देख जान बचा कर गिरते पड़ते भागने के दौरान चोटे भी आई बावजूद इसके चोर पुलिस के हत्ते चड़ गया मामला जुले के सायक थाना लोईया नगर इलाके अंतगत सरकिट हाउस इस्दित फ्लाई ओवर के निकट की है आरोपी के पहचान मुफसिल थाना चेत के रजोडा गाउन इवासी महमत सकील का पुत्र महमत फैजान के रूप में बताया जा रहा है आरोपी ने बताया कि पहली बार चोड़ी किया और पुलिस के हत्ते चड़ गया उसने बताया कि बकड़े को फफोट गाउन ले जाकर उसकी मौल जोल के बाद उसे बेच देता गटना के संबन में ओपी अद्यक्ष अमरजीत प्रसाथ सिंग बताया कि पुलिस गश्टी के दौरान ये कारवाई की गई है ओपी अदिक्ष ने बताया कि गस्ती टीम पनास की ओर से लोईया नगर की ओर बढ़ रही थी तभी सरकेट हाउस स्थित सडक पर पुलिस को देख यूवग बकरे को छोड भागने लगा तभी पुलिस ने उसे खदेड कर पकड़ लिया और पूस्ताश के बाद चोड़ी करने की बात सामने आई फिलहाल पुलिस को देख भागने के दौरान लगे चोड से जखमी आरोपी चोड को पुलिस ने इलाज के बाद जेल भेजने की तैयारी में जुट गई है जबकि बकड़े को उसके मालिक को हवाले कर दिया गया है आपको बताते चलें कि बेगुसराई में स्पी के सक्त दिशा निर्देश पर अपरादिक मामलों पर नियंतरन को लेकर जिले में कई तरह के अभ्यान चलाए जा रही है ताकि अपरादियों पर लगाम लगाया जा सके चलाए गया अभ्यान के परिणाम भी सामने आने शुरू हो गए है जहां टॉप 10 सूची के कुख्याद बदवाशों से लेकर छोटे से छोटे मामले में भी कारवाई करने से पुलिस नहीं चूक रही है और सक्त गष्टी का नतीजा है कि एक मामूली चोर को भी चोरी करना भारी पड़ गया जहां पुलिस की गष्टी टीम ने बखरी के साथ रंगे हातों चोर को पकड़ लिया बीनपी न्यूस के लिए बेगुसराय से अवदेश कुमार की रिपोर्ट हर्डियास किसका किसका चुराया था लुक नंता है इसके पाले कितना चुरी किया है पहले बार किसे पकड़ा गया किसे पकड़ा गया क्या नम है तुम्रा अपिताजिक नम सकी घर को है